अरे असालो ओलेकूं, आज हम बनाएंगे गयहूं के दलिये से बनाई गई हलीकW जिसके लिए हम ने हमने चाहिए हमने एक किलो दलिया लिया हैं गयहूं का यह इस तरह का मार्कित में दलिया मिल जाता हैं आसामे से इस तरह से बारिक होता है यह दलिया इस तरह से तो यह आसानी से मार्कित में मिल जाता है तो यह हमने टोटल की 500 गिराम का है तो हमने टोटल दो लिये है यह एक किलो लिया है टोटल हमने यह दलिया तो इसके हिसाफ से हमें चनी की दाल 300 गिराम लगेंगी यह हमने एक कप भरके और फ तो यह पहले दाल को अलग भीगो कर इसे अलग से गलाएंगे और यह दलिये को हम चार से पांच घंटे भीगो कर रखेंगे और अगर भेन अगर आपके पास मार्किट में या आपके वहाँ यह दलिया नहीं है या नहीं मिलता तो आप गहूं आप सुबा में रात भर गहूं भीगा कर उसे सुबा में इसका पानी निथार कर उसे थोड़ा हवा में सुका लेना फिर उसके बाद उसे मिक्सी में रफली पिस लेना फिर उसके बाद इसे और थोड़ा सुका के इसको सूप से पच्छोड के इसके उपर के जो छिलके होते हैं वो निकाल लेना त Wilson से और 2-3 гंटे भिगा केभिए, कुकर में गला सकते हैं तो इसलिए सी कुकर में गलाए और हमको इससे की तरी गलाओ डायी है। कि सबसे पहले हम इसने भिगा देंगे, फिर हम मसालह क्या लगेंगे हम और बताएंगे आपको जो हमने हलीम के गहुँ जो भिगाए थे यह दलिया तो यह से हमने छे घंटे से भिगा के रखा तो यह अच्छी तरह हमारे यह दलिया भिग चुका है अब इसे हम एक बगोने में पानी गरम को रखा यह से 10-15 मिनिट से इसमें हम यह डाल देंगे यह बगोने में हमने पानी का अधन रखा था उसमें हम यह डाल देंगे इस तरह से यह यह जो हमने दलिया भिगाए था इसका पानी है यह वह भी हम डाल देंगे टोटल हमने इसमें यह लिटर पानी में हमने से भिगवया था और पिर और हमने एक लिटर पानी डाल आप आपके हिसाब से कम जादा डाल सकते हैं अगर हम के और लगा के और लगेगा पानी था हम और डालेंगे अभी हम इसमें सिर्फ दो टेबल स्पून अम्मक डालके से गलने देगें इसमें हम ये एक से दो टेबल स्पून अम्मक डाल रहे हैं फिर बात में हम और डालेंगे चक्कर और ये तीन टेबल स्पून तेल है मीठा तेल ये डाल दे रहे हैं बस इससे हम 20 से 30 मिट तक इसी तरह हमें गलने देंगे और फिर अब जो दाले हमें विगाए थे कंढ़कर हम 20 मिट गलने देंगे यह जो दाल हमने मसूर की चनी की और मूम की दाल जो भीगाई थे वह भी चार पज घंटे से भीग रही है अच्छी गल चुके हैं अब हमेज इससे दो से तीन सीटी लेकर कूकर में इसे भी गला देंगे बाखी की मसाले हम फिर आपको बादने बता देंगे हमारा हली 20-25 मिनिट से हमने गलने दिया है कम हमने 10 मिनिट फुल गयस से गलने दिया था पिर इसके बाद हमने आज को स्लो कर दिया था तो यह अच्छी तरह से यह हमारा दली अच्छी से गल चुका है अब इसे हम और 3-4 मिनिट गलने देंगे इसके बाद हम गयस बुजा देंगे और इसमें से हम बिल्कुल 2-3 कप मिक्सर में दाल के इसे पिस देंगे बाखी का में ऐसी ही मोटा मोटा रहने देंगे सिर्फ मामूली बस 2-3 कप हम इसे इसमें से थोड़ा सा आता है पाव निकालकर हम इसमें से पिसेंगे और बाखी का वैसी ही रहने देंगे कि यह अच्छे से गल चुका है तो चलिए से रहा हम ज्यास को बंदर देंगे अब ज्यास को बंदर देंगे कohit हमने दाल को भी ब्लैंड कर दिया है इसलियां इसको गलने के बाद review अिए चार से सीटी होने दिया था बीज से पचीस मिनीट टाख हमने से गलने दिया दिया और यह एक प्याली बद्लिया ज पने से मेंने एक प्याली पिसां करें। बाखिवी का दलिया वेसी की की दलिया रहने दें थोड़ा Mr. ek त्छी की अलए बाखिशा दलिया में不多, बगार। अब हम ये मसाले बगारे बाद इसमें हलीव में डाल देंगे दाल को भी इसलिए हमने आच्छा है तो मिक्सर में भी पी सकते हैं ये हैंड बिलेंडर भी कर सकते हैं यह हमने मतन लिया था, 1.5 किल मतन है ये हमने हल्दी नंमग और अद्रक्लेसन दाल के 5-6 सीटी होने तक इसी गलने दिया इसे टोटल हमने आदा घंटा गलने दिया बीस मिनिट हमने पुल गैस पर और दस मिनिट हमने स्लो आच पर गलने दिया तो यह हमारा मतन गल गया है, अब हमें मसाले लगेंगे, तो हम इसके लिए हमें चाहिए, पिसने के लिए हमें यह मसाले लगेंगे, जो काला मसाला है, जो हमने पाए के सालन में और मांडे के सालन में भी डाला था, यह धनिये का फूल, दो आधी प्याली समझे धनिये का और 10-12 नाके सर जिसे कवाब चीनी भी कहते है यह लिए है और यह बादिया तीन फूल चक्री हमने बादिय के लिए हैं और चार बड़े इलेच चलिया है अज इनिक सब मसालों को हम तव्वे पे भूलेंगे जैसा हमने पाए के सालन के मसाले को भूना था और गरम मसाले को भ 3-3 उस्पून, शाजीरा, 10-12 काली मिर्ची, 4 एलेची, 2-3 चार लॉंग और 4-5 तालचिनी के टुकड़े लिया है इसे भी हम फूल के इसको भी बारिक मिक्सी में पिसलेंगे और यह खोपरा हमने 5 टेबल उस्पून खोपरा लिया है टोटल यह 100 गिराम खोपरा है और यह प्याज हमने 4-3 चार प्याज लिया है था हमने इसे पतले स्लाइस में काटते है जो हमें गानिशिंग के लिए हलीम में लगेगी तो इसे हम तल के इसे गोल्डन ब्राउन होने तक इसे तल लेंगे और कोतमीर हमने यह हरा धनिया एक टेबल इस्पून लिया है तो से तीन ह हरी मिर्ची यह भी हम मसाले में पिसने में ले लेंगे और यह प्याज हमने एक बड़ी प्याज लिया था है इसे रफली मोटर मोटर चौप कर दिया था हमने इसे भी हम तव्वे पे भून कर यह सब एक साथ पिस लेंगे हम हरा धनिया कोतमीर और खोपरा और गरम मसाला ख हल्दी रगया हमने एक ठीधी प hugging दो टेबल इस्पुन हमने निर्ची लिया है लाल थे přिच प्रक्यज्ट्रण का पंप्有 क्या हमारी से निकोल को फिर हम्हें प्यास का तब मिधष भी दाला लेंगे तो चलिए हम यह मसालगों का फिर के मिकसर हम किस लेतेits खोपरा हमने भून लिया है जैसे पाय के सालन का भूना था और यह हरी मिल्ची को भी इसमें हलका सा प्राय का दिया है ताकि इसमें कच्छी भूना आए वलके इसे भी हमने भून लिया है और यह तेज पत्ता बादिया यह भी हमने अच्छे से भून लिया है अब इसमें हम प्ट लेंगे हम तुछे के लिखे जोड़ा हो थीख को में तेल डालें कर इसे भी होपरें और तेथ पत्य के के काली मसालक से पित लेंगे हम जो ये बगोले में जो हलीम रखे थे उसमें हम यह जो डाल वो पिस्के रखा था हमने वो इसमें डाल दे रहे और इस अच्छी तरह से बिला देंगे यह बगार हम एक अलग से बगोने में बगार के फिर इसमें मिलाईएंगे और यह जो हमने पिस्के रखा था वो भी इसमें डाल देंगे फिर दूसरे अलग से बगोने में हम मसालाओं सब बगार के फिर इसमें मिक्स कर डालेंगे जैसे हम एक तरफ पकने देंगे और अब इदर हम बगार बगोने में बगारेंगे सबसे पहले हम यह जो तेल रखा था हमने 200 ग्राम वो डाल देंगे यह अलग से हमने चोटा बगोनन लिया लिया है बगार को अरुआ हमारा दल्यां दुसरे बगोने में है गलावा इसमें हम यह बगार डाले रखाथा हम renा भात इसमें मिला देंगे प्राए हमें देंगे तर इसके बाद इसमें ने घन्याच चीपिती जो रखी ती वो भी डाल देंगे तर ये लाल मीक्षी तॉलड़ जो रखा तम ये तो भी डाल देंगे तो फोड़ा दींगे 12 मिनित तुर ये अल्डी तॉलड़ कि इसके बाद ही में मसाला रहे हैं कि इसके बारिक से बहुत जादा बारिक नहीं भी पिसे तो चलता कि हमारा हलीम ब्र्रत ही मोटा मोटा ही रहता है हलीम धी होई भी चीज में खिचडे में एक मासाला रहे हैं तो मसाला भी रहता चलता प्रिफ उन्हें के लिए इसे 4-5 मिनिट पकने देंगे और दली में फिर डाल देंगे यह हमारा दो-ती मिनिट से पकड़ा हैं इसको इसमें वे हम नम्मक डालेंगे हमने एक टेबल स्पून से देड़ टेबल स्पून नम्मक डाला हैं आप आपके हिसाथ से डाल सकते अब इसे हम यह दल्ये में डाल देंगे इसमें यह इस तरह से अच्छे से मिक्स कर देंगे इसे अच्छे से मिक्स करके से हम दस मिनिट आट-दस मिनिट और पकने देंगे अच्छे से पकने देंगे इसे अच्छे से पकने देंगे यह चार पंग, चार पंग मिनिट से हमारा यह हली पक रहे हैं अब इसमें हम आखेर में यह गरम मसाला जो हमने भूनकर बारी पिस लिया था यह सबसे आखेर में से तरह से डाल लेंगे और हरी मिर्ची डाल देंगे और यह 6-7 हरी मिर्ची को हमने बीच में से कट लगा दिये थे यह भी इसमें डाल देंगे और बस अब इसमें हम बसी से हम 4-5 मिनिट और पकने देंगे इसके बाद यह हमारा हलीम तयार हजाएंगा इसे हम एक सर्विन बॉल में निकाल लेंगे यह हमारा हलीम तयार हो चुका है इससे हम यह जो प्यास तल के रखेते फ्राय करेंगे के तेल से और प्यास के स्लाइस से और हरे धमिये से इसकी गानिशिन करेंगे इस तरह से हम इसमें इसमें अबशाएंगे प्यास डालेंगे और इस तरह से हरा धनिया डालेंगे लीजिए यह हमारा हलीम तयार है इससे हमने लिंगु से और प्यास और हरे धनिया से इसकी गानिशिन करेंगे और प्यास का तेल भी निस में डाला तो आप जब भी खाएं इसकी तेल डाल के खा सकते हैं असली भी डाल के खा सकते हैं तो बहनों यह नवारा लजीस हलीम तयार है कर दो